बिसमिल्लायरहमान रहीम स्लाम वालेकुम दोस्तों पिछले लेक्चर में हमने डेटाबेस और डेटाबेस के अबजेक्टिव की डिटेश आपसे शेयर की थी आज की लेक्चर में हम डेटाबेस मॉडल को डिटेल में डिसकस करेंगी तो दोस्तों डेटाबेस मॉडल से क्या स्थेरी ये बताते हैं कि आप किस तरीके से सिस्टेम माडल को डंप सीकरएंगे Leaf करेंगे और इसे असना मेंاح मंडी तरके mi स्चैनल मॉडल नित्वर्य कूल और इनको बारी-बारी 2022 म div कर देकर वार अबना हे स और यह इसकी डेफिनिशन देखिए इन हिरार्किकल मॉडल डेटा इस ओर्गनाइज़ लाइक फैमिली ट्री और इनवर्टेट ट्री तो सबसे टॉप पर आपके ग्रेंट फादर हैं अगर आपके ग्रेंट फादर के चाइल्ड यानि आपके फादर आपके फादर के सिब्ल अब पादर है पैरेंट फिर यह आप और यह आपके चाहिए रहेंसे ऐख्योश्चनिक टो तमांबॉक्स आपको नज़र आ रहे हैं देउर्ट के सो Bishop किमांगे ट्रहन है के सबसे टॉल पर यह इनके तीन चाइड10 एक परके नगहीं तीन चाइड हैं एक परनिट है यानि एक चाइल का हमेशा एक ही पैरेंट होगा इसलिए हिरार्टिकल मॉडल को one to many relationship भी का जाता है क्योंकि जिस तरह तो एसा मॉडल कहलाएगा वन तुमाड बाद पर सबसे मीचे और अपट की तरफ ब्रोट करते हैं उतकी शाखे लेकिन इनवर्टिक क्या होगा इनवर्टिक को हम यह कहने के एक उल्ट्रैट्म जिसकी जो रूट होगी वह टॉप पर होगी और शाखे सब्सक्राइब करें तो यह जो है यहां पर यह कहलाएगी रूट लोट क्योंकि यहां पर इनवर्टिक की मानिन होता है तो सबसे टॉप पर होगी और जो इसकी शाखे होंगी वह बॉटम पर होगी अब आये दोस्तों जानते हैं कि हिराकिकल मॉडल में डेटा को किस तरह स यहां पर को सितुएटा को में में श्टोर किआ जाता है किसा अगर आप किसी कॉलेज के डेटा बेस की बात करें तो आप सब्सक्राइब करें जो इनके की सब नोत तो कोर्स के बाद ही आप कोर्स के जो सब डिपार्टमेंट से यहां इन के डेटा को आप इस्टोर करते जाएंगे one by one data को store करते जाएंगे कि पहले college फिर department फिर फिर ऊर्स फिर ठीयूरी फिर lab यानि सबसे पहले parent इसके बाद चाहिए और इस तरी कि से parent child parent-child के relation पाधा को store करेंगे दोस्तों अगर आप किसी particular data को retrieve करना चाहते हैं जैसे किसी lab के data को retrieve करना चाहते हैं तो आपको स्टार्ट भी टॉप से करना होगा पहले आप उनिवर्सटी के उपर जाएंगे पहले कॉलेश पर जाएंगे उसके बाद देपार्टमेंट फिर उसके बाद कोर्स और फिर उसके बाद ही आप लाब के अंदर से डेटा को रित्रीव कर सकेंगे यह जो हिरार्किकल मॉडल है जब आपको 23 क्योंते को एक्सेस करना हो लेकिन दोस्तों इस मॉडल के दो ढूबlic छे है कि रित्रीज अपने पर्टिकुलर लैब लैब वन के डटा को अपने रिट्रीफ किया था अब आपको दुबारा से इस पूरे रूट को फॉलो करना होगा कि पहले कॉलेज देपार्टमेंट देन लैब तब जाकर आपका दूसरा रिकॉर्ड रिटीज होगा तो दोस्तों इसमें क्योंकि कि आपको जाधा टाइम लग रहा है इसी लिए लिकेंसे कि यह एक टाइम कंजिमिन प्रॉसिस है और अगर आप इस नोट पर मौझूद है और आपको पीचर डिपार्टमेंट पर जाना है तो आपके पास क्योंकि कोई सेपरेट निक मौझूद नहीं है इसलिए यह निमिवर्सी जाएंगे तब जाकर ऑप पाशलेज नोट मौझूद पर जाएंगे उसके बाद सेपर्टमेंट नोट पर जाएंगे तब जाकर अपीचर के अंदर मौझूद औ क्याल्र मौझूद डिटा को ऐस् bran है कि हमारे पास पेरेंट चाल्ड लिक पूर लिक मौझ नहीं है और रिलेशन मॉडल नहीं है और नेक्स को नहीं होता है यह तो अगर हम इस चाइल को करेंग तो यह अब इस चाइड के दो पैरेंट्स हो गए हैं तो ऐसा हिरार्टिकल मॉडल में पॉसिबल नहीं था जबके नेट्वर्ग डैटाबेस मॉडल का फाइदा यह है कि इचाइड कैन है जैसे यहां आपको डाइग्राम में भी नज़र आ रहा है और दोस्तों जिस तरह हिर इक रिकॉर्ट मेंबर हो सकता है एक से ज़्यादा आपनेर का जैसे यह रिकॉर्ट से नहीं तो यह दो ग्रुप्स पीचर और पूस्त और इनके माबेन कोई link नहीं है जबके network model में आप दो groups के दर्म्यान relation को बना सकते हैं अगर आप course department को teacher department से connect करवाना चाहते हैं तो network model इसकी इजाज़त देता है इसलिए इसका यह point देखिए it established relationship between records in different groups आप अलग अलग groups में रखे data को भी access कर सकते हैं अगर आपके दर्म्यान parent-child relationship नहीं है फिर इस तरह hierarchical model को one-to-many relation model भी कहा जाता है कि वहाँ एक parent के हमेशा multiple child ही हो सकते हैं जबके network model को one-to-many और many-to-one model भी कहा जाता है कि in network model one parent can have many child and one child can have many parents और दोसों यह इसका एक advantage देखिए तब major advantage of network database over hierarchical is their access to multiple data sets यानि आप multiple groups में data को access कर सकते हैं या आपके पास restrictions नहीं हैं और क्योंकि यह sequential नहीं है तो एक group से directly दूसरे group का data access हो सकता है जिसी बज़त से आपका time भी consume नहीं होगा लेकिन दोस्तों इसका एक disadvantage भी है कि यह hierarchical database की network complex होता है यह diagram में भी आप देख सकते हैं इसी दिए एक complex network model में मजीद data को डालना भी मुश्किल होता है उसमें इंजर्शन भी मुश्किल होती है तो एक बहुत ही माइनर सी diagram है अगर आप network models को देखे तो उनके अंदर हर एक जो group होता है उसका दूसरे group से link होता है जिसकी बज़त से जो diagram है जो database है वो बहुत ददा complex हो जाता है इसके बाद जो तीसरा model है वो है relational model को डॉक्टर एगर एफकॉर्ड जोके एक mathematician थे उन्होंने 1970 में डवलप थी तो दोस्तो hierarchical model mainframe computer इसके लिए बनाया गया था जिसके relational model सभी तरह के computers mainframe से लेकर micro computer सब पर यूज हो सकता है तो दोस्तो इसी लिए यह अब तक का सबसे ज़्यादा इस्तमार किया जाने सब्सक्राइब किया जाता है दोस्तों सब्सक्राइब कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं और यहां इस अब इस नाम से एक टेबिल बना देंगे अब उस इस इस नेम एक फील होगई उसका रोल नंबर एक दूसरी फिल्ड हो गई और इन तमाम फिल्ड को आप पॉलंस में रिप्रिजेंट करेंगे इस पूरे रिकॉर्ड को रॉक की सूरत में जैसे दोस्तों यहां पर आप गॉर करें तो यह जो तीनों आपको नेम जज़र आ रहे हैं इस आर पॉल्ड एट्रिब्यूंट और को यह जो एक की दार के लिपार्ण के अंदर डिफाइंट करेंगे इसे तरीके से उन पर सकते हों do तो relation भी आप एक new table की सुरत में बनाएंगे जैसे यहां एक student का table है और एक teacher का table है तो इन दोनों tables के दर्म्यान अगर हमको relation बनाएंगे relational model के थूँ तो आप इसके लिए एक नया table generate करेंगे stu underscore tea के नाम से इसमें student और teacher दोनों के tables की keys मौझूर होंगे जी हां दोस्तों यहां पर हर एक relational model में हर एक table में हर एक raw को एक unique key दी जाती है और उन keys को अगर आप दो tables के दर्म्यान को relation मनाने जाते हैं तो उन keys को इस नए table के अंदर put कर देंगे और इस new table की वज़र से आपका control database पर और बढ़ जाएगा तो इस तीसरे टेबल की मदद से इन दोडों टेबल से आप एक साथ data को access कर सकते ही और दोस्तों relational model का जो सबसे बड़ा फायदा है वो यह है कि यहां कोई parent-child relation नहीं होता जिसकी वज़़ा से पहले से database का structure define करने की जरूरत भी नहीं होती है बलक तो इसे लिए relational model को सबसे ज़्यादा easiest model का जिदर किया जाता है और यह अब तक का सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला model का जिदर किया जाता है तो इस model को मजीब detail में हम next lecture में पढ़ेंगे हम next chapter में पढ़ेंगे जिसका नाम है basic concept of database अभी आप यह जान ले कि relational model ऐसा model होता है जिसमें आप तमाम फाइल में रखेंगे डेटा को टेबल की शकल के अंदर स्टोर करवाते हैं दोस्तों यह थे तमाम मॉडल्स यहां पर हमारे लेक्चर का एक तताफम हुआ अगले लेक्चर में हम database management system और उसके objective के लिए इस आप से शेयर करेंगे तब तक के Allah हाफिस